नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं भारत के राष्ट्रीय राष्ट्रीय उद्यान। इसके लिए हमने अलग अलग स्टेट के राष्ट्रीय उद्यान लिख लिए हैं और उनको क्रमवार एक एक पे बात करेंगे और केवल वही राष्ट्रीय उद्यान पे बात करेंगे जो मोस्टली एग्जाम में पूछे जाते हैं। लेकिन मोस्टली एग्जाम में पूछे जाने वालों की संख्या ही बहुत है, तो सारे लिख लिए हैं। अभी कुछ स्टेट छूटे हैं, जैसे हमारा आपका नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, मेघालय, ये कुछ अभी छोड़े छूट गए हैं, बाकी लिख लिए हैं। जितने भर की जगह थी वो पूरा हमने लिख लिया, थोड़ा दूर दूरी बनी रहे तो ठीक रहेगा। एक एक स्टेट और एक एक उसका बात होगी, पूरे पूरे राष्ट्रीय उद्यान कितने कितने कौन कौन से पूछे जाते हैं। तो चलिए सबसे ऊपर से शुरू करते हैं। ये आपके सामने जो लिखे हुए हैं, पहला तो सबसे पहले जो राष्ट्रीय उद्यान हमने लिखे हैं वो है जम्मू कश्मीर स्टेट, सबसे ऊपर टॉप पर जम्मू कश्मीर स्टेट। इसका सिटी फॉरेस्ट पहला, दूसरा दाचीग्राम, फिर तीसरा हेमिस, चौथा किश्तवाड़। चार जो इसके ऊपर दिए हुए हैं, ये चार के चारों कहाँ के हैं, तो आप बड़े आसानी से कह सकते हैं ये हैं जम्मू कश्मीर के। अब इसमें लद्दाख रीजन भी आ गया है, लेकिन अभी जम्मू कश्मीर के। फिर इसके जस्ट बगल में आप देखते हैं तो ये हमारा राज्य है जिसका नाम है सिक्किम। सिक्किम सिक्किम का एकमात्र है जो एग्जाम में पूछा जाता है कंचनजंगा। कंचनजंगा सबसे ज़्यादा पूछा जाता है। फिर एक आपके सामने यूपी का लिखा हुआ है, एकमात्र है जिसका नाम है दुधवा, यूपी का पूछा जाता है। फिर बिहार का है जिसका नाम है आपके वाल्मीकि, बिहार का सबसे ज़्यादा पूछा जाने वाला वाल्मीकि, जो ज़्यादा पूछा जाता है। उसके जस्ट नीचे आते हैं बेतला। बेतला कहाँ का है, तो बेतला को जरूर याद रखेंगे। बेतला कहाँ का है, बेतला है झारखंड का, बेतला झारखंड का है। ये देखो दुधवा यूपी का, बिहार का वाल्मीकि और झारखंड का बेतला, ऊपर की कंचनजंगा सिक्किम का। ये चार हमने जम्मू कश्मीर के लिखे थे। और उसके बाद आ जाते हैं भितरकनिका और सिमलीपाल, ये दोनों कहाँ के हैं, तो भितरकनिका और सिमलीपाल की जब भी बात हो तो ये किस स्टेट के हैं, तो ये हैं उड़ीसा के। देखिए भैया ये बने यहाँ पर हैं, लिखते समय मैप के उड़ीसा आ गया है महाराष्ट्र में, उसको ना माइंड करेंगे कि बात पूरी अब समझने का प्रयास करेंगे। झारखंड का ये दोनों हो गए आपके उड़ीसा के। यहाँ से पश्चिम बंगाल था, पश्चिम बंगाल के हमने नीचे लिखे हैं, पश्चिम बंगाल में क्रमशः देखेंगे।
पश्चिम बंगाल में काफ़ी हैं, तो कौन सा है? बुक्सा, गोरुमारा, नेवरा वैली, सिंघीलीला या सिंहलीला, उसके बाद है सुंदरवन और जलदापारा। इनमें ये बहुत ज़्यादा पूछे जाने वाला सुंदरवन ज़्यादा पूछा जाता है और जलदापारा भी भारी मात्रा में पूछा जाता है। ये दोनों ज़्यादा मात्रा में रिपीटेड हैं, रेलवे जैसी परीक्षाओं में भी पूछ लिए जाते हैं। अब ये हो गए, यहाँ पर सब कुछ बताते बताते इधर हम उतरते हुए नीचे चले आए, तो ये हमारा पूरा कंप्लीट हुआ। यहाँ पर जम्मू कश्मीर के जस्ट नीचे एक स्टेट है जिसका नाम है हिमाचल प्रदेश। क्या नाम है? हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश के ही बगल में है यहाँ पर उत्तराखंड, यूके। ये दो स्टेट हैं, इन दोनों के लिए हमने आगे लिख लिया है, तो देखेंगे, इसके लिए पेन बदलना है। हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश के लिए ये हमने लिख रखे हैं हिमाचल प्रदेश के अलग-अलग। तो हिमाचल प्रदेश का सबसे पहला कौन सा है? तो ग्रेट हिमालयन हिमाचल प्रदेश का है, इंदिरा किला हिमाचल प्रदेश का है, खीर गंगा हिमाचल प्रदेश का है, पिन वैली हिमाचल प्रदेश में है और सिम, सिम्बाल बारा भी हिमाचल प्रदेश का है। कितने हैं? दो, दो, चार, एक, पाँच। पांच हिमाचल प्रदेश के हैं जो एग्जाम में पूछे ही पूछे जाते हैं। क्लियर है? इन्हें नोट डाउन जरूर कर लें, अगर ऑनलाइन में है तो आप स्क्रीनशॉट जरूर ले लें, हम्म, या नोट करना चाहें तो बहुत अच्छी बात है। अब दूसरा यहाँ हिमाचल प्रदेश के जस्ट नीचे यहाँ पर हमारा स्टेट पाया जाता है, हिमाचल प्रदेश थोड़ा ऊपर है, यहाँ पाया जाता है उत्तराखंड। उत्तराखंड के बाद फिर यूपी है, फिर बिहार है, जैसा आपने यूपी में दुधवा और बिहार में वाल्मीकि देखा। उत्तराखंड की बात करें तो उत्तराखंड वाले हमने ये लिखे रखे हैं, उत्तराखंड के ये यहाँ पर आते हैं। तो ये इधर हमने पूरा ये एक उत्तराखंड का खाका बना रखा है। और उत्तराखंड के खाका की बात करेंगे तो ये जितने भी हैं ये हमारे उत्तराखंड के हैं। जैसे ये यहाँ से ग्रेट इंडियन से लेकर के और सिम, सिम्बाल बारा तक ये हमारे हिमाचल प्रदेश का पूरा था बेल्ट। ये नीचे आपने पूरी बेल्ट देखी थी, ये हमारी पश्चिम बंगाल की थी। क्लियर? अब देखो तो जब हम उत्तराखंड की बात करते हैं तो उत्तराखंड में सबसे ज़्यादा मात्रा में पूछे जाने वाले हमारे जो हैं उनमें से नंबर एक पर हमारा है कार्बेट, दूसरा है गंगोत्री, तीसरा है गोविंद, चौथा है नंदा देवी, पांचवा है राजा जी और उसके बाद है फूलों की घाटी, जो क्रमशः पूछे जाते हैं। अब देखो यहाँ पर एक हमारा स्टेट है जिसका नाम है अरुणाचल प्रदेश, जहाँ पर सबसे पहले सूर्य उदय होता है। यहाँ के जो हमने लिखे हैं वो ये हैं, पहला है माउलिंग, दूसरा है नामदफा, जो भारी मात्रा में आपने देखे भी होंगे, एग्जाम में पूछे भी जाते हैं।
इनके नाम भी याद रखेंगे, माउलिंग और नामदफा, ये दो। इसके बाद यहाँ पर आपका राज्य है असम या असोम, अब नया नाम उसका चलने लगा है असम। उसके नीचे मेघालय है, नागालैंड है, मणिपुर है, मिजोरम है और त्रिपुरा स्टेट है। इनके अभी हम लिखेंगे, ज़्यादा हौच पौच ना हो इसलिए नहीं लिखा है। असम की बात करते हैं तो असम का देखिए डिब्रू सैखोवा, काजीरंगा, मानस, नामेरी और राजीव गांधी ओरंग। ये हमारे राष्ट्रीय उद्यान कितने हुए? पांच राष्ट्रीय उद्यान जो असम स्टेट के हैं, ये असम स्टेट के हैं, महत्वपूर्ण है, पूछे जाते हैं, असम के हैं, इनको जरूर नोट डाउन करते रहेंगे। अब उसके बाद ये पूरा इधर का हमारा फिल हुआ। ये आपने सबसे पहले हमने जहाँ से शुरू किया था ये जम्मू कश्मीर के आपने नोट डाउन कर लिए होंगे राष्ट्रीय उद्यान सारे के सारे। अब वो हमारा छूटा है, ये हमारा कहाँ का है? तो यहाँ आप जानते हैं बंगाल की खाड़ी में, यहाँ पर भारत के मैप को अगर देखें तो यहाँ पर कुछ हमारा बना हुआ रहता है अंडमान निकोबार द्वीप समूह, तो उसको बनाना उचित नहीं समझा, वो डायरेक्ट लिख ही लिए हैं। तो ये जितने भी लिखे हुए हैं हमारे पास, ये सब के सब ये हमारे कहाँ के हैं? तो ये अंडमान निकोबार द्वीप समूह के हैं। अंडमान निकोबार द्वीप समूह है, अंडमान निकोबार द्वीप समूह के हैं। ये कौन कौन से हैं? तो सबसे पहला है हमारा कैंपबेल बे, दूसरा है गलाथिया बे, तीसरा है महात्मा गांधी मैरीन, भारी मात्रा में पूछा जाता है ये भी। उसके बाद है मिडिल बटन द्वीप, फिर है माउंट हैरियट, फिर नॉर्थ बटन द्वीप और रानी लक्ष्मीबाई या रानी झांसी मैरीन। ये अगर सिर्फ आ जाए रानी झांसी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है, तो कई लोग इसको यूपी या झांसी लगाने का प्रयास करेंगे, जबकि ये है कहाँ? अंडमान निकोबार में है। और उसके बाद है सैडल पीक और अंत में है साउथ बटन। आपने देखें कि नौ हैं टोटल आपके अंडमान निकोबार द्वीप समूह में, बाकी अभी तक जितने हम लिखे उससे सबसे ज़्यादा। तो क्वेश्चन ये भी आता है सर्वाधिक राष्ट्रीय उद्यान भारत के किस राज्य में पाए जाते हैं? तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह में भारी मात्रा में जो केंद्र शासित प्रदेश है उनमें से सबसे ज़्यादा हैं तो कहाँ है? तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह में राष्ट्रीय उद्यान पाए जाते हैं। अब हमारे कुछ ये आपने पूर्वी भाग भी देख लिया, ये पूरा समझ लिया। अब हमारा इस तरफ का छूटते हैं, ये तीन राज्य और लिखें, बाकी अभी और लिखने बाकी हैं, अभी आगे भी लिखेंगे। पहला है देखो ऊपर है हमारे पास, सबसे ऊपर आप देख रहे हैं हमारे पास कलेसर सुल्तानपुर दो लिखे हुए हैं। ये यहाँ पर पंजाब और हरियाणा है, जम्मू कश्मीर से जस्ट नीचे आते हैं तो हिमाचल प्रदेश, फिर पंजाब और हरियाणा। तो पंजाब में कोई राष्ट्रीय उद्यान नहीं है। कलेसर और सुल्तानपुर ये दो के दोनों जो हैं ये कहाँ के हैं? तो ये हरियाणा स्टेट के हैं, ये हरियाणा स्टेट के दो के दोनों हैं, कलेसर और सुल्तानपुर। उसके जस्ट नीचे आते हैं तो ये जो हमारे लिखे हुए हैं जितने भी, ये सब के सब हमारे किस स्टेट के हैं? तो ये सब के सब हैं राजस्थान के, राजस्थान स्टेट के हैं। राजस्थान स्टेट के कौन कौन से हैं? तो पहला है मुकुंदरा हिल, उसके बाद है डेजर्ट, मतलब है जो आपके थार का मरुस्थल पूरा है, उसके बाद है केवलादेव घाना पक्षी विहार, फिर है रणथंभौर और उसके बाद है सरिस्का। ये राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर पाए जाते हैं? तो ये हैं आपके राजस्थान के, ये राजस्थान कर लो, राजस्थान के। अब इसके बाद आप उसके और नीचे बढ़ें तो आप ये देखेंगे कि गुजरात यहाँ पर है, उसके हमने यहाँ नीचे लिख लिए हैं ये गुजरात, गुजरात स्टेट, गुजरात स्टेट के नीचे लिखे हैं। कौन कौन से गुजरात स्टेट के? पहला है बांसदा, उसके बाद है ब्लैक बक, फिर है गिर राष्ट्रीय उद्यान, कई बार पूछा गया क्योंकि ये भारतीय शेर का जन्म स्थान है। फिर है मैरीन, मैरीन को ही कच्छ की खाड़ी या कच्छ का रन भी कहते हैं, जो कि जंगली कछु, जंगली गधे का जन्म स्थान भी कहा जाता है। तो ये आपके गुजरात के हैं, बांसदा, ब्लैक बक, गिर और मैरीन। चाहे आप इसे नोट डाउन पूरा कर लें या आप इसकी स्क्रीनशॉट ले लें और आगे अगले स्टेट फिर लिखते हैं। खैर नहीं नहीं
नहीं हम काले हैं।
ये भाई बता दो माना हम काले मगर हम दिल वाले हैं।
आ जाओ, आ जाओ। देखो अब आगे की अगर बात करें तो हम सारे स्टेट पुनः लिख लिए हैं। इस तरफ से शुरू करते हैं। सेवन सिस्टर्स को पिछली बार छोड़ा था तो यहीं से शुरू करेंगे। सेवन सिस्टर्स में अभी यहाँ कोई स्क्रीनशॉट नहीं लेना और लिखने का प्रयास नहीं करना, हम स्टेट भी बताएंगे कहाँ के हैं। पहला है ये इंटाकी कहाँ पर है? तो इंटाकी जो है हमारा ये नागालैंड का है, नागालैंड का है। नीले से लिख रहे हैं, हो सकता है कम दिख रहा हो, वैसे दिखेगा प्रॉपर ना। अगला है इंटाकी कहाँ है? नागालैंड में। कैबुल लामजाओ कहाँ है? तो ये है मणिपुर में। और फिर इसके बाद ये दो अगले बचते हैं, मुरलेन और फवंगपुई ब्लू माउंटेन, ये दो के दोनों पाए जाते हैं आपके मिजोरम स्टेट में, मिजोरम राज्य में, ठीक है, मुरलेन और फवंगपुई माउंटेन। अब यहाँ जगह तो ख़त्म हो गई, लेकिन यहाँ पर हमारा नाग मेघालय पाया जाता है, जहाँ तक लिखते लिखते मणिपुर आ गया, तो इसलिए मेघालय को हमने ऊपर पहुँचा दिया। ये मेघालय स्टेट के मेघालय, मेघालय स्टेट के ये दो हैं जिनका नाम है बाल बाल्फक्रम और नोकरेक रिज। ये दो के दोनों बालफ्रम और नोकरेक रिज, ये दोनों आपके मेघालय स्टेट के पाए जाते हैं। अब यहाँ पर हमारा एक स्टेट है जिसका नाम है त्रिपुरा। तो त्रिपुरा के ये दो हमारे पास हैं, क्लाउडेड लेपर्ड और बिसोन। क्लाउडेड लेपर्ड और बिसोन, ये दो के दोनों हमारे किस राज्य के हैं? तो त्रिपुरा के हैं राष्ट्रीय उद्यान। ये ऊपर हेडिंग में पढ़ी है राष्ट्रीय उद्यान। राष्ट्रीय उद्यान की बात करें तो क्लाउडेड लेपर्ड और बिसोन आपके त्रिपुरा राज्य में है। तो ये आपके सेवन सिस्टर्स पूरे खत्म हुए। कंचनजंगा पिछली बार अभी पीछे देख ही चुके थे सिक्किम का ये। अब इसके नीचे ये लिखे हुए हैं तो ये कहाँ के हैं? तो यहाँ हमारा राज्य पाया जाता है जिसका नाम है आंध्र प्रदेश। क्या नाम है? आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश के कौन-कौन से हैं तो देखेंगे। पहला है और इम्पॉर्टेंट है कसु ब्रह्मानंद रेड्डी। रेड्डी जहां मिले आंध्र प्रदेश में टिक करिए। दूसरा है महावीर हरिणा वनस्थली आंध्र प्रदेश, मरुगावानी आंध्र प्रदेश, पापीकोंडा कई बार पूछा भी जा चुका पापीकोंडा कहाँ है, आंध्र प्रदेश। राजीव गांधी, राजीव गांधी राष्ट्रीय उद्यान आंध्र प्रदेश में है, प्लस इसका नाम रामेश्वरम राष्ट्रीय उद्यान भी है। आप जानते होंगे रामेश्वरम जो स्थल जहाँ भगवान राम की स्थापना, जहाँ भगवान राम ने भगवान शंकर की स्थापना की थी रामेश्वरम, वो तमिलनाडु में है। लेकिन जब रामेश्वरम राष्ट्रीय उद्यान पूछा जाए तो आप कहाँ टिक करेंगे, तब आप आंध्र प्रदेश में टिक कर रहे होंगे। और अंतिम है श्री वेंकटेश्वर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है, तो ये भी आपके आंध्र प्रदेश में है। अब आंध्र प्रदेश के ही हो गए और अब यहाँ अंदर का ले लेते हैं। तो ये देखिए हमने दो भाग में लिखे हैं, ये अलग अलग हैं, ये वाले इधर अलग हैं। <clears throat> पहला है और ये कहाँ के हैं, तो यहाँ हमारा एक स्टेट उत्तर प्रदेश के जस्ट नीचे, उत्तर प्रदेश में भी दुधवा, यहाँ पर बिहार में हमने लिखा था वाल्मीकि, है ना, देवड़ा, झारखंड, सब कुछ लिखा था। इन सब के ही बगल में यहाँ पर आपका मध्य प्रदेश स्टेट होता है, एमपी, मध्य प्रदेश एमपी। तो ये एमपी के राष्ट्रीय उद्यान हैं आपके, एमपी के, मध्य प्रदेश के। एक एक राष्ट्रीय उद्यान की बात करेंगे। पहला राष्ट्रीय उद्यान है बांधवगढ़, कई बार पूछा गया है एमपी का। दूसरा है फोसिल राष्ट्रीय उद्यान एमपी, कान्हा राष्ट्रीय उद्यान एमपी, माधव राष्ट्रीय उद्यान एमपी, पेंच राष्ट्रीय उद्यान एमपी। देखो पेंच एमपी में भी है और महाराष्ट्र में भी है, महाराष्ट्र के हमने ऊपर लिखे हैं, लेकिन पेंच जो मध्य प्रदेश में है उसका दूसरा नाम है इंदिरा प्रियदर्शनी, मध्य प्रदेश वाले का, जो याद रखना है, है ना, महत्वपूर्ण भी है ये नाम। और मध्य प्रदेश में पाया जाता है पन्ना, संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान, सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान और वन विहार राष्ट्रीय उद्यान ये पाए जाते हैं आपके मध्य प्रदेश राज्य में। फिर यह देखो, यहाँ एक स्टेट है जिसका नाम है गोवा। गोवा स्टेट के यहाँ पर पाया जाता है महावीर राष्ट्रीय उद्यान, या इसको बोलते हैं मोलम राष्ट्रीय उद्यान। अब महाराष्ट्र, ये गोवा यहाँ छोटा सा खत्म हो जाता है और ये पूरा उसके बाद यहाँ बचता है महाराष्ट्र। गोवा के बाद ये पूरा महाराष्ट्र का रीजन होता है, उसके नीचे कर्नाटक, केरला, तमिलनाडु ये रहते हैं। महाराष्ट्र का पूरे ये राष्ट्रीय उद्यान लिखे हुए हैं, ये आपके महाराष्ट्र राज्य के हैं। कहाँ के हैं? तो महाराष्ट्र राज्य के हैं। पहला है चंदौली राष्ट्रीय उद्यान, कहाँ पाया जाता है? महाराष्ट्र में। संजय गांधी कहाँ है? महाराष्ट्र में। गुगामल राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? तो महाराष्ट्र में है। टडो टडोवा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? महाराष्ट्र में है। नवे गांव राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? महाराष्ट्र में है। और पेंच राष्ट्रीय उद्यान कहाँ? महाराष्ट्र में। देखो पेंच यहाँ केवल पेंच है महाराष्ट्र वाला, और जो मध्य प्रदेश का पेंच है उसका नाम इंदिरा गांधी राष्ट्रीय उद्यान है। ठीक, ये आपके महाराष्ट्र स्टेट के हुए। हमने यहाँ पर लिखने की बजाय इन्हें उठाकर यहाँ लिखा है जगह के अभाव को लेके हुए। अब <clears throat> ये आपके महा आंध्र प्रदेश के आपने लिख ही लिए हैं पूरे। ये इधर आपका नागालैंड हो गया, मणिपुर हो गया, मिजोरम हो गया, मेघालय हो गया, ये त्रिपुरा है, यहाँ का था हमने यहाँ लिख दिया। क्लियर। अब हमारे पास नीचे तीन स्टेट बचते हैं। हम्म, कौन कौन से तीन स्टेट हैं? पहला है हमारा कर्नाटक, दूसरा है यहीं केरल, और तीसरा इस तरफ पड़ता है तमिलनाडु। क्लियर। इनके हमने उस तरफ लिखे, पहचान के लिए यहाँ हम बना लेते हैं star. Karnataka single star, Kerala double star और तमिलनाडु ट्रिपल स्टार। क्लियर। वही उधर स्टार हम ढूंढ लेंगे। देखो सिंगल स्टार ये है कर्नाटक, अंशी से पकड़ा है। दूसरा है अन्नामुडी मिल गया, तो ये है हमारा कहाँ का? ये है केरल का डबल स्टार। स्टार हमने अपने लिए बनाए हैं कि वहाँ डबल स्टार या कि डायरेक्ट नाम ही लिखा, स्टार कोई ज़रूरत नहीं है, चाहो तो स्टार भी बना लो। और ये है हमारा Tamil Tamil Nadu. Clear, triple star. <clears throat> अब देखो भैया, समझने वाली बात यहाँ ये है कि इनमें कुछ हैं जो ज़्यादा पूछे जाते हैं। देखो यहाँ एक राजीव गांधी कर्नाटक में भी है और राजीव गांधी आपके आंध्रा में भी है। राजीव गांधी को रामेश्वरम कहते हैं, यहाँ वाले राजीव गांधी को नागरहोल भी कहते हैं। क्लियर? तो कर्नाटक का पहला है अंसी राष्ट्रीय उद्यान कर्नाटका, बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान कर्नाटका, कई बार पूछा गया है। वानेरघट्टा राष्ट्रीय उद्यान कर्नाटका, कुद्रेमुख राष्ट्रीय उद्यान कर्नाटका, राजीव गांधी राष्ट्रीय उद्यान या इसको नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान कहते हैं कर्नाटका। हम्म फिर उसके बाद अगला हमारे पास स्टेट आता है केरल, अन्नामुडी राष्ट्रीय उद्यान केरल, इरमविकुलम राष्ट्रीय उद्यान केरल, मुठी केडटम सोला राष्ट्रीय उद्यान केरल, परामविकुलम सोला राष्ट्रीय उद्यान केरल, पेरियार राष्ट्रीय उद्यान केरल और साइलेंट वैली राष्ट्रीय उद्यान केरल। पेरियार, साइलेंट वैली, परामविकुलम कई बार और अन्नामुडी आपने देखा होगा एग्जाम में पूछे भी गए हैं, है ना। अन्नामुडी, पेरियार, परामविकुलम और साइलेंट वैली पिछले आप पेपर उठा के देखिएगा, ये सारे पूछे जा चुके हैं। वानेरघट्टा पूछा जा चुका है, बांदीपुर कई बार पूछा जा चुका है, कुद्रेमुख पूछा जा चुका है और नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान पूछे जा चुके हैं कर्नाटक के। अब नीचे आते हैं तमिलनाडु में, गुइंडी राष्ट्रीय उद्यान तमिलनाडु, मन्नार खाड़ी या मन्नार मैरीन राष्ट्रीय उद्यान तमिलनाडु, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय उद्यान या अन्नामलाई राष्ट्रीय उद्यान पूछा जा चुका है, मुदुमलाई राष्ट्रीय उद्यान तमिलनाडु, मुकुर्थी राष्ट्रीय उद्यान तमिलनाडु, ये तमिलनाडु के पूछे जा चुके हैं। तो ये आपके वो राष्ट्रीय उद्यान रहे जो मोस्टली पूछे ही पूछे जाते हैं। जैसे एक मन्नार खाड़ी है, कई बार पूछा जा चुका है, मुदुमलाई पूछा जा चुका है, अन्नामलाई राष्ट्रीय उद्यान तमिलनाडु के पूछे जा चुके हैं। तो ये सारे के सारे राष्ट्रीय उद्यान रहे। आप चाहें तो इसकी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या लिख लें तो आपको भी आसानी रहेगी इन राष्ट्रीय उद्यानों को लेकर के। ठीक है, तो ये आज की रही हमारी क्लास रही, मिलते हैं अगली क्लास में।